क्या आप लोग भी सिर्फ और सिर्फ हजार रुपे देखे सल्मान खान के साथ काम करना चाहते हो तो इस वीडियो को पूरी देखेगा Hello guys, मैं आज आप लोग के साथ मेरा एक experience शेयर करने जा रहा हूँ जो की दो या तीन साल पहले की बात है जब मैंने अपना एक्टिंग का करियर स्टार्ट ही किया था जब मैंने एक्टिंग सीक ली थी और मैं काम की तलाश में था तो मैंने काफी जगे अपने प्रोफाइल बेजे और उसके बाद मझे एक इनसान का एक इनसानी था वो या क्या था I don't know बिफगू बनाने की मशीन था उसने मेरे पास मेसिज किया कि आपका जो है सलेक्षन हो चुका है सल्मान की मूवी में तो मैंने सुनते ही उसके पास फॉन म personnes पागल हो गया था तो मैंने मैंने पुछा ठीक है मुझे इतने knowledge थी नहीं मैंने बोला आगे मुझे क्या करना होगा तो उन्होंने बोला कि आपको अपने कुछ documents हमारे पास भेजने हैं और आपको 1000 रुपे का registration कराना है मैंने का document तो ठीक है बट 1000 रुपे का तो उन्होंने बोला कि आपको ये कराना पड़ेगा इससे हमारे पास एक शॉर्टी आ जाती है कि आप Mumbai आएंगे ही आएंगे मैंने बोला ठीक है वो तो मैं दे दूंगा बट उसके बाद आगे क्या होगा उन्होंने बोला कि आगे आपको क्या करना है आगे आपकी grooming classes होंगी मैंने का grooming classes क्योंकि पहली बार नाम सुना था उन्होंने का grooming classes में आपक है grooming classes करवा लेंगे हम भी हमें क्या problem है तो उन्हें का उसके ना 50,000 रुपीज लगते हैं मैंने का 50,000 मैंने का ये तो मेरे पास नहीं है तो क्या मेरा selection नहीं हो पाएगा तो उन्होंने बोला नहीं नहीं मैंना production house से बात करता हूं उसके बाद शायद कुछ हो जाए तो आप अब मैंने जैसे ही उसके पास पैसे भेजे पांच मिनिट के अंदर उसने मुझे ब्लॉक कर दिया हर जगा से अब उसके बाद ऐसे किस्से मेरे पास काफी बार हुए कि मेरे पास कोई 10,000 कोई 5,000 कोई 500 रुपे भी मागता था तो मैंने उस दिन के बाद ये सीख लिया कि भाई यह सब जो है यह सब होता है स्कैम इसके पीछे नहीं पढ़ना है अगर आपसे एक भी रुपिया लिया जा रहा है न तो वहाँ पर बात मत कीजिए तो दोस्तों यही था मेरी आज की वीडियो में अगर आपको यह वीडियो इंफॉर्मेटिव लगी हो तो इस वीडिय तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन दबा सकते हैं तो आज की वीडियो में तो यही था बाकी मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए अपना क्रियेटिव माइंड चलाते रहिए क्योंकि हमें काम क्रियेटिव माइंड से ही मिलेगा